अखंड मंडला कारं व्याप्तं एन चराचरं तत्पदं दर्शितं एन तस्त्मै श्री गुरवे नमाः तस्त्मै श्री गुरवे नमाः परमहं सहा गायन्नस्ति दोशह कस्यापिन अंबा अहं स्वकातगाधकूपे मध्नहसं म्रियमानहस्यामे ममशड्रिपवह कोदंडस्वरूपाह तैहि अहं पुण्यक्षेत्रे कूपंखातवां तक्कूपे वेगेन कालरूपजलं निस्यंददस्ति हे कालमनोरमे किम्भवतितारिनी त्रिगुनधारिनी गुणं करोशिस गुणं कथमेत जलं निवारयानी इती चिंतयती दाशरति अनिवारयं जलं क्रमेन ममहृदय पर्यंतमागतं कक्षपर्यंतमागतं ममजीवनं कथमभवत अम्ब रक्ष त्वत्मम अपेक्षाईयं देहि अम्ब मुक्ति भिक्षाईं कटाक्षेण भवसागरस्य तत्पारं माम्नया इदानीम परमहम्सह येतत गीतं गायन्नस्ति शंकरी येशहमम विकारह कह तवकृपा अस्य विकारस्य धन्वंतरिही मिठ्याभिमानह ममज्वरह अभवत मममोहह एवपापम भवत अतह जनधनत्रिष्णया विरहितह नाभवं कथमभाजीवनं कुर्यामहं अनित्य विशयकालापे पापप्रलापे सततंभवामि सर्वमंगले मायाकात निद्राच दाशरथेहे नयन युगले हिम्सारूपी क्रिमिह अस्ति उदरे निरर्थक कार्यार्थं भ्रमामी तदेव भ्रमनं जातं अस्मात रोगात अहं जीवेयं वानवां त्वन्नामनी अरूचिही दिवानिशी संप्रती स्वी रामक्रिष्णह वक्तुम आरभ्धवान भगवन्नाम जपे रूचिही स्वी रामक्रिष्णह विशमशीत ज्वर रोगिने आहारे रूचिही एवन भवतिचेत सहा जीवितुमेवन शक्नोती किन्तु तस्मिन ईशत रूचिही अस्तिचे दपी सहा जीवती इती आशाम स्थापयतुम् शक्यते तथा एव भगवन्नामनी यस्य रूचिहीन भवति तस्य भवतारणं कष्टाय भवति अतहा भगवन्नामनी रूचिही भवति इव करणीयं तदर्थम भगवन्नाम जपनीयं दुर्गा नामवा, कृष्ण नामवा, शिव नामवा, किमपि भवतु नामजप करणेन, क्रमशह, दिने दिने भगवद अनुरागहा भवति चेत आनंदहा लभ्यते चेत, भवसागरात भीतिही न भवति विशम शीत ज्वरस्य नाशह भवत्येव, भगवत क्रुपा लभ्यते एव